नमस्कार, आप देख रहे हैं Special Coverage News और मैं हूं आपके साथ शिव कुमार मिश्रा। बेसिक शिक्षा विभाग ने 27 जून तक स्कूल बंद करने का आदेश जारी कर दिया और ये विधिवत लागू हो गया। लेकिन विधिवत विद्यालय 1 जुलाई से खुलेंगे। 28 और 29 की फिर कुछ छुट्टियां पड़ेंगी, दो बकरीद की, और उसके बाद विधिवत स्कूल खुलेगा 1 जुलाई से। लेकिन छुट्टी की किसे पड़ी है? अनुदेशक तो निर्णय ही नहीं ले पा रहा है कि वो सरप्लस में है कि एस प्लस में है कि उस माइनस में है। बेचैन है। उसके फोन के आवाज, उसकी बातचीत का लहजा सब कुछ बता रहा है कि वो बहुत परेशान है। वो समझ नहीं पा रहा है कि आखिर इस पूरे घटनाक्रम के ऊपर क्या बात की जाए, पूरा सिस्टम कैसे मैनेज किया जाए, पूरी बात नहीं समझ पा रहा है आखिर वो निर्णय कैसे ले। मैं जो देख रहा हूं कि अनुदेशक ट्रांसफर चाह रहा था तो वो किसी बवाल में फंस गया है। एक नहीं ढेरों सवाल है। किसी का सरप्लस में नाम आ गया है, किसी के स्कूल नहीं खुल रहे हैं। हमीरपुर से खबर है कि वहां सरप्लस तो स्कूल है बहुत, लेकिन चार ही पांच खुल रहे हैं। ये जो आ, बाबू थे जो अपडेट करते हैं डेटा, ये मुझे लग रहा है कि उनकी टेक्निक कमी के चलते सभी अनुदेशक पूरे प्रदेश के परेशान हैं। और इस डेटा का मुझे नहीं लगता है कुछ फायदा अनुदेशकों को मिलेगा। अनुदेशक भी दो तीन खेमों में बढ़ चुका है। एक खेमा चाह रहा है कि ट्रांसफर रुक जाए, लेकिन एक बड़ा खेमा चाह रहा है कि ट्रांसफर हो जाए। रवि गुप्ता जी, मैं बात समझ रहा हूं, वही तो मैं कह रहा हूं, सरप्लस का ऐसा बवाल बन गया है कि वो समझ ही नहीं पा रहा है कि, कि क्या ठीक रहेगा। और लगातार इन सब पर हम चर्चा भी कर रहे हैं हम, ताकि लोगों से लोगों के भ्रम के पर्दे हट सकें, लोग अपनी बात कह सकें, लोग अपने सवाल पूछ सकें। आज फिर मैं यही कह रहा हूं आपसे कि पूछ लीजिए अपने सवाल, जिसे कमेंट बहुत तेजी से आ रहे हैं तो हम नहीं पढ़ पाते हैं। मुझे व्हाट्सएप नंबर पे लिख सकते हैं, मेरा नंबर लगभग सभी के पास है। ग्रुप्स में शेयर कर सकते हैं, मैं प्रयास करता हूं सबके देख लें। सुशील कुमार प्रजापति जी कह रहे हैं एक बार तो ट्रांसफर हो जाए। पूनम देवी कह रहे हैं अनुदेशक का ट्रांसफर से नौकरी थोड़ी खत्म हो रही है। उत्कर्ष जी कह रहे हैं नियमित कर दीजिए, सब कुछ ठीक हो जाएगा। सचिन जी कह रहे हैं मकड़े के जाल में फंस गया है शेर।
तो ये सब चीजें हैं कि अनुदेशक निर्णय नहीं ले पा रहा है, जो सरप्लस में वो भी नहीं फार्म भर पा रहा है, अब जो बचे हैं वो इस चक्कर में कि 16 के बाद क्या होगा, कई झंझावत में फंसा है अनुदेशक। आखिर उसे निर्णय लेना पड़ेगा, उसे अपना मन बड़ा करना पड़ेगा, उसे एक बड़ी हिम्मत और हौसला दिखाना पड़ेगा फॉर्म भर के, एक रिस्क लेके। रिस्क में बात ज्यादा दिक्कत आएगी। अभिनय यादव जी, आप तो हमारे इस ट्रांसफर को लेके काफी दिनों से चिंतित हैं।